Hello students and welcome back to your own channel. आज वीडियो में बात करने वाले हम लोग accounts के advantages की और इसके limitations की। प्रीवियस वीडियोस में मैंने आपको बताया था कि accounts होता क्या है, डेफिनेशन और बेसिक फंडा मैंने पूरा आपका क्लियर कर दिया। जिन भी बच्चों ने मेरी प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी, आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, सबसे पहले जाके प्रीवियस वीडियोस देखिए। तो अब मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे advantages क्या होते हैं accounts के और उसके कुछ limitations भी होते हैं। सबसे पहले देखिए advantages क्या हैं या उसके merits क्या होते हैं। तो पहला पॉइंट है हेल्पफुल इन डिसीजन मेकिंग। देखिए मैनेजमेंट का काम क्या होता है कि जो भी बिजनेस है उसमें आपको डिसीजंस लेना है, कितना आपको सामान प्रोड्यूस करना है, कितना सामान बेचना है, कितनी वेजेस देनी है, छोटे बड़े सारे डिसीजंस मैनेजमेंट को लेने होते हैं और उसके लिए उन्हें चाहिए accounting इंफॉर्मेशन। जब तक accounts की इंफॉर्मेशन उनके पास नहीं है तब तक वो डिसीजंस नहीं ले पाएंगे। तो जो accounts है वो मैनेजमेंट को या मैनेजर्स को हेल्प करता है डिसीजन लेने। तो ये पहला पॉइंट होता है helpful in decision making. Second, evidence in legal matters. अब देखिए लीगल मैटर्स होते क्या हैं कि जब एक बिजनेसमैन अपनी मार्केट में बिजनेस को रन करता है तो उसके बहुत सारे कॉम्पिटिटर्स होते हैं, दूसरे बिजनेसमैन होते हैं और बहुत सारे उसके दुश्मन बन जाते हैं कि कैसे ये बिजनेसमैन ग्रो कर रहा है, हम ग्रो नहीं कर पा रहे हैं। तो वो लोग क्या करते हैं, कभी-कभी जानबूझ के भी उसके खिलाफ कोई लीगल एक्शन ले लेते हैं, पुलिस में एफआईआर कर देंगे, कोर्ट में जाके कोई केस कर देंगे कि भैया इसने मुझसे कोई सामान लिया था चार पाँच साल पहले, अभी तक उसके पैसे नहीं लौटाए। तो आपको भी याद नहीं होगा यार पाँच साल पहले मैंने इससे सामान लिया भी था या नहीं लिया था। तो जो accounts है वो आपको उस टाइम पे हेल्प करता है, क्योंकि accounts पे देखिए सारी डिटेल्स रिकॉर्ड होती हैं, किस डेट पे आपने सामान बेचा था, किस डेट पे खरीदा था, रिसिप्ट है, बिल है, वो सब चीज़ें होती हैं। हमारे घर में भी होता है कि मैंने कोई सामान मान लीजिए तीन चार साल पहले खरीदा, कोई फ़ोन हो गया या कोई इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट हो गया जो आप रोज़ रोज़ नहीं खरीदते हैं, अब आपको रीपर्चेज करना है या कोई भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वहाँ पे उसका जो बिल होगा, जो रिसिप्ट होगी, वही तो आपको बताएगी कि इतने का ख़रीदा था, इस डेट पे ख़रीदा था, अब उसकी वारंटी या गारंटी है या नहीं है, जो भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए आपको याद तो होगा नहीं। तो उसी तरीके से कोर्ट है, पुलिस है या जो भी लीगल अथॉरिटीज़ जिसने आपके खिलाफ केस किया है, जब भी केस किया है तो accounts आपको उससे बचाता है। ठीक है, वो कैसे बचाएगा, वो एज अ एविडेंस हेल्प करता है कि इस डेट पे भैया मैंने इसको सामान बेचा था और इतना पैसा मुझे मिल चुका है, ये उसका प्रूफ है। क्योंकि जो देखिए डॉक्यूमेंट्स होते हैं उसमें दोनों पार्टीज़ के सिग्नेचर होंगे, स्टैम्प होंगे, सारी डिटेल्स में लिखी होती हैं। तो वो भी वहाँ पे नहीं कह सकता भैया मेरा सिग्नेचर नहीं है, तो वो भी कहेगा हाँ भैया आप भी ठीक हैं और ये केस मैंने गलती से किया है। या बहुत सारी टैक्स अथॉरिटीज़ भी आप पे केस कर देती हैं कि आपने इनकम टैक्स कम जमा किया है या जीएसटी कम जमा की है जितनी होनी चाहिए थी, तो वो accounts पे जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको उस टाइम पे बचाती है कि भैया मेरी इतनी इनकम है और मैंने इसके हिसाब से इतना टैक्स दिया है।
तो accounts बिजनेसमैन को जितने भी लीगल मैटर्स होते हैं, जो भी अथॉरिटीज़ उस पर करती है, तो accounts उस टाइम पे आपको हेल्प करती है बचाने में, अगर आप सही हैं। नेक्स्ट है हेल्पफुल इन रेजिंग लोन। अब देखिए रेजिंग लोन में क्या होता है कि बहुत सारे बिजनेसमैन होते हैं जिन्हें अपने बिजनेस को एक्सपेंड करना है, अपनी दुकान में माल भरना है, उसके लिए उनको पैसे की ज़रूरत होती है। तो वो बैंक के पास जाएंगे और बैंक से कहेंगे भैया मुझे लोन दे दीजिए। अब लोन उन्हें मिलता कैसा है, ये नहीं कि वो बैंक के पास गए तो बैंक कहेगा हाँ भैया हम आपका वेट कर रहे थे, आपको कितना लोन चाहिए हम सैंक्शन कर देते हैं। अब उन्हें बैंक में क्या करना पड़ेगा, ये सबसे पहले प्रूव करना होता है कि बैंक जो उन्हें पैसे दे रहा है वो इंस्टॉलमेंट्स या वो लोन वो लौटा भी पाएंगे या नहीं लौटा पाएंगे। उसके लिए उन्हें अपने बिजनेस की जो प्रॉपर्टी के पेपर्स हैं, जो भी प्रॉफिट लॉस है, जो भी बैलेंस शीट है या जो बैंक के स्टेटमेंट्स हैं, ये दिखाने पड़ते हैं अपनी बात को प्रूव करने के लिए। तो वहाँ पे फिर से यूज़ होता है accounts का। तो accounts हेल्प करते हैं कि भैया उनके पास पाँच साल दस साल जितना भी वो रिकॉर्ड मांग रहा है बैंक, वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपके सही तरीके से पूरे मेंटेन होने चाहिए। प्रॉफिट लॉस हो गया, बैलेंस शीट हो गई, बैंक के स्टेटमेंट्स हो गए, तभी उन्हें बैंक से लोन ईजिली मिलेगा, वरना लोन नहीं मिलता है। तो यहाँ पे आपको लोन लेने के लिए भी किसकी हेल्प लेनी पड़ेगी, accounting इन्फॉर्मेशन की। तो जो भी accounts के डॉक्यूमेंट्स हैं, प्रॉफिट लॉस हैं, क्रेडिट वर्दनेस है, और मेन ये चीज़ कि हाँ भैया मैं आपके पैसे को लौटा भी दूंगा, तो अगर आप लौटा सकते हैं, डॉक्यूमेंट्स में ये प्रूफ हो जाएगा, तो बैंक आपको लोन दे देगा। नेक्स्ट है provides complete and systematic records. ये पॉइंट देखिए आपको मैंने पहले भी बताया था, डेफिनेशन में बताया था। जो भी accounts है उसका सबसे पहले काम क्या होता है कि जिस भी दिन, जिस भी डेट पे अकाउंट से कोई भी ट्रांजैक्शन हो रहा है, बिजनेस से कोई भी ट्रांजैक्शन हो रहा है, कोई सामान गया, कोई सामान आया, कोई भी खर्चा हुआ, कोई भी इनकम हो रही है, वो सब एक जगह आप सिस्टमेटिकली रिकॉर्ड मेंटेन करते हैं, जनरल एंट्री के फॉर्म में, लेजर्स के फॉर्म में, जिससे आप क्या करेंगे, प्रॉफिट लॉस या बैलेंस शीट्स मेंटेन करते हैं। तो यहाँ पे accounts का काम क्या होता है कि पूरा सिस्टमेटिक रिकॉर्ड होता है। अगर पाँच साल पहले की भी आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, जैसे लीगल मैटर्स में आपको बताया था कि पाँच साल छः साल पहले कोई केस हुआ है, उस टाइम की भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो accounts आपको वो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा। आपको याद नहीं रहेगा, मगर कंप्यूटराइज भी कह सकते हैं या रजिस्टर में भी आपने कहीं ना कहीं उसे रिकॉर्ड किया होगा। नेक्स्ट है information regarding profit and loss. तो देखिए जो भी accounts हैं वो ये बताता है कि आपके बिजनेस में प्रॉफिट कितना हो रहा है या लॉस कितना हो रहा है। अब वो डिफरेंट क्या करेगा, टेक्निक्स का यूज़ करता है, जैसे रेशियो एनालिसिस है, कैश फ्लो पोजीशन है, प्रॉफिट लॉस मेंटेन करके ट्रेडिंग पीएल बना के, और ये बताएगा कि भैया आपका जो भी बिजनेस है उसमें इतना प्रॉफिट हो रहा है और इतना आपको लॉस हुआ। तो प्रॉफिट आप बढ़ाने के लिए क्या कर सकते हैं, आप क्या डिसीजंस लेंगे, तो वो सारी इंफॉर्मेशन accounts आपको हेल्प करता है। नेक्स्ट होता है फाइनेंशियल पोजीशन।
फाइनेंशियल पोजीशन में देखिए एक टर्म आता है बैलेंस शीट, जिसकी डिटेल्स आपको मैं नेक्स्ट चैप्टर में बताऊंगा। जब हम लोग accounting टर्म्स पढ़ेंगे तो वहाँ पे एक टर्म आपको मिलेगा एसेट्स और एक टर्म लाइबिलिटी। तो वहाँ पे आपको डिटेल में मैं एक्सप्लेन करूंगा कि एसेट्स और लाइबिलिटीज होती हैं, क्योंकि वही आपका इस फाइनेंशियल पोजीशन में आएगा। सिंपल आप बस ये समझिए कि एसेट्स वो चीज़ है जो मेरी प्रॉपर्टी है और लाइबिलिटी वो पैसा होता है जो आपको वापस करना है थर्ड पार्टी को। अगर मैंने किसी से क्रेडिट पे सामान खरीदा है तो जो सामान खरीदा है वो मेरा एसेट है, और जो भी पैसे उसके हैं जो मुझे लौटाने हैं वो क्या होता है आपका लाइबिलिटी। तो आपकी एसेट्स कितनी है, लाइबिलिटीज़ कितनी है, तो वो फाइनेंशियल पोजीशन को डिस्क्लोज करेगा। और ये इन्फॉर्मेशन भी कौन बताएगा आपको, accounts. लास्ट पॉइंट है डिटेक्ट एरर्स एंड फ्रॉड्स। देखिए जितने भी बिजनेस होते हैं उसमें बहुत सारे एरर्स होते हैं। कभी कोई ट्रांजैक्शन आप रिकॉर्ड करना भूल गए तो accounts आपको बताएगा भैया ये रसीद है और इस डेट पे आपने ये ट्रांजैक्शन नहीं किया, या सामान चोरी हो गया, थेफ्ट हो गया, कोई फ्रॉड हो गया, पैसे का हेर फेर हो गई, तो accounts क्या करता है, बिजनेसमैन को ये बताता है कि भैया ये चीज़ यहाँ पे होनी चाहिए, चाहे वो सामान हो, स्टॉक हो या मनी हो, क्योंकि यहाँ पे पूरा सिस्टमेटिक रिकॉर्ड आपका मेंटेन होगा। तो इस डेट पे अगर सामान आया है और आपकी शॉप में नहीं है तो आप पकड़ लेंगे। आप ये देखेंगे भैया इस डेट पे मैंने ये सामान खरीदा था और ये बिका नहीं अभी तक, तो ये सामान गया कहाँ। तो यहाँ पे जो भी बिजनेसमैन होता है, जो भी अकाउंटेंट है, जो बिजनेस के सारे डिटेल्स मेंटेन कर रहा है एक जगह, वो ये भी चेक करता है कितना सामान है, कितना सामान बिका। और ये खासकर आपकी बड़ी-बड़ी कंपनीज में या मॉल्स में होता है। जब आप मॉल में जाएंगे तो इतना सारा सामान लगा होता है और सीसीटीवी कैमरास होते हैं, प्लस अकाउंटेंट के पास जब आप जाएंगे तो वहाँ पे उसके कंप्यूटर में भी पूरा रिकॉर्ड मेंटेन होता है कि इतना सामान आपका बचा है, इतना सामान बिक गया। तो ये सब चीज़ें आपके एरर्स एंड फ्रॉड्स को डिटेक्ट करने में और डिक्रीज करने में हेल्प करते हैं। तो आई होप आपको सारे advantages क्लियर हो गए होंगे कि जो भी accounts है उसके merits हैं। बहुत सारे पॉइंट्स हम लोग पहले वाले वीडियोस में पढ़ चुके हैं और अब आपको बिल्कुल नया टॉपिक मैं बताने वाला हूँ जो अभी तक हम लोगों ने नहीं पढ़ा है, कि जो भी accounts है अभी तक हम लोगों ने सिर्फ उसकी अच्छाई बात की है कि जो भी accounts है वो प्रॉफिट लॉस बताएगा, ठीक है, लीगल मैटर्स में हेल्प करेगा, पूरा सिस्टमेटिक रिकॉर्ड्स मेंटेन करेगा। जितनी भी वीडियोस हैं हम लोगों ने उसमें अच्छी अच्छी बातें की हैं। अब हम लोग उसकी बुराई करने वाले हैं कि जो भी accounts हैं उसकी भी कुछ limitations हैं, वो हमेशा आपको बेनिफिट ही नहीं देगा, उसमें कुछ इंफॉर्मेशंस होती हैं जो लैक करती हैं, ठीक है। तो वो किस में आएगा आपका limitations में। सबसे पहला point, influenced by personal judgement. अब देखिए जो भी accounting इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करेगा उसके बेसिस पे डिसीजन कौन लेगा, जो भी अकाउंटेंट है या जो कंपनी या बिजनेस का ओनर है।
अब वो जो भी डिसीजन लेगा वो अपनी नॉलेज, अपने एक्सपीरियंस के बेस पे ही तो लेगा। तो जो भी accounting इंफॉर्मेशन है उसका जो आउटकम होता है वो देखिए पर्सनल जजमेंट पे डिपेंड करता है कि जो भी पर्सन वहाँ पे डिसीजन ले रहा है कि मुझे इस accounting इंफॉर्मेशन का इस तरीके से यूज़ करना है, तो उसका जो आउटकम होगा, रिजल्ट होगा, जो भी आपका प्रॉफिट लॉस या जिस पे भी वो इफेक्ट करेगा वो पर्सनल जजमेंट पे भी डिपेंड करता है कि accounts ने तो आपको इन्फॉर्मेशन दे दी, अब उसका यूज़ कैसे करेंगे वो आप पे डिपेंड करेगा। तो जो भी पर्सन अपना डिसीजन ले रहा है उसकी नॉलेज, थिंकिंग, एक्सपीरियंस, वो उस सिचुएशन में पहले रहा या नहीं रहा। बहुत सारे बिजनेसमैन को देखेंगे कि उनके बिजनेस में क्या होता है, लॉस आता है, डाउनफॉल आता है। प्रेजेंट टाइम में कोरोना में तो सारे बिजनेसमैन की लगी हुई है। तो अब आप उससे कैसे निकलेंगे, आप क्या डिसीजन लेंगे, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आपकी नॉलेज पे, थिंकिंग पे। हो सकता है पहले भी आप उस सिचुएशन में रहे होंगे तो आप आराम से आप डिसीजन ले सकते हैं। आपको पता है मैंने उस टाइम पे ये डिसीजन लिया था और इसका मेरे बिजनेस पे ये इफेक्ट हुआ। आप देखेंगे जब बिजनेस में आप बहुत सारी चीज़ें रिकॉर्ड करते हैं तो उसके रिकॉर्ड करने के भी दो तीन मेथड होते हैं। जैसे अगर मैं डेप्रीसिएशन की बात करूँ, अभी हम लोग आगे जाके चैप्टर पढ़ेंगे, पूरा न्यूमेरिकल चैप्टर है, तो डेप्रीसिएशन निकालने के भी बहुत सारे मेथड्स होते हैं। अब आप कौन से मेथड को फॉलो कर रहे हैं ये आप पे डिपेंड करता है। तो इसीलिए यहाँ पे जो भी आपका प्रॉफिट लॉस जो आपको पूरे साल का मिलेगा वो कभी-कभी एक्यूरेट नहीं होता है, क्योंकि आपने कोई और मेथड फॉलो किया है, दूसरे ने कोई और मेथड फॉलो किया है, तो कंपैरिजन में वहाँ पे दिक्कत होती है। तो जो भी डिसीजंस यहाँ रखिएगा बिजनेस के होते हैं, जो भी चीज़ आप अप्लाई कर रहे हैं वो मैनेजर के, ओनर के या उस अकाउंटेंट के जो डिसीजन ले रहा है उसकी पर्सनल जजमेंट पे डिपेंड करता है। तो ये आपके प्रॉफिट लॉस को भी इफेक्ट करता है। Second, based on accounting concepts and conventions. अब कॉन्सेप्ट कन्वेंशंस देखिए आपके प्रिंसिपल्स होते हैं जिसका पूरा आगे आपको एक डिटेल चैप्टर मिलेगा। यहाँ पे ये बताता ये है कि जैसे अभी आपको मैंने डेप्रीसिएशन का एग्जाम्पल दिया, तो डेप्रीसिएशन निकालने के बहुत सारे मेथड होते हैं। किसी भी एसेट की अगर आप वैल्यू निकालेंगे तो उसके दो तीन मेथड होते हैं। एक होता है कॉस्ट प्राइस मेथड और एक होता है हिस्टोरिकल कॉस्ट मेथड। तो एक बताता है कि जब आपने सामान खरीदा था भैया उसके बेसिस पे आप उस पर डेप्रीसिएशन लगाइए या प्रॉफिट लॉस फाइंड आउट करिए, और एक ये कहता है कि आज के टाइम पे उसकी वैल्यू क्या है, आप उसको रिकॉर्ड करिए। तो एक होता है कॉस्ट मेथड, एक होता है मार्केट प्राइस मेथड। अब इन दोनों में से आप कौन सा अप्लाई कर रहे हैं, तो जो भी आप अप्लाई करेंगे उससे आपका प्रॉफिट लॉस जो भी निकलेगा वो भी तो अलग होगा। तो अगर आप दूसरी कंपनी से आप कंपेयर कर रहे हैं तो उस कंपनी ने मान लीजिए मार्केट प्राइस मेथड को फॉलो किया कि आज के टाइम पे उस एसेट की वैल्यू है कितनी, और आपने कॉस्ट प्राइस मेथड फॉलो किया है कि आपने उस एसेट को जब खरीदा था आप उस पर लगा रहे हैं। तो मान लीजिए ये एसेट है, इसकी वैल्यू है पंद्रह रुपये, और मैंने इसको आज से एक साल पहले ख़रीदा था, मैं इसी के बेस पे अपना डिसीजन ले रहा हूँ और आज के टाइम पे इसकी वैल्यू है बीस रुपये जो मार्केट प्राइस है। दूसरी कंपनी इसको अप्लाई कर रही है, तो मेरा जो प्रॉफिट लॉस होगा और उनका जो प्रॉफिट लॉस होगा वो तो अलग अलग होगा, क्योंकि मैंने पंद्रह रुपये पे इस पे अप्लाई किया, उनने उन्होंने बीस रुपये पे। तो यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट कन्वेंशंस हैं वो क्या होते हैं, अलग अलग इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करते हैं। कुछ लोग अलग मेथड अप्लाई करेंगे कुछ वैल्यूज निकालने के लिए, कुछ लोग अलग मेथड। ये सब पे अप्लाई नहीं होता, आप डेप्रीसिएशन का कोई भी मेथड लगा सकते हैं, ये आपके ऊपर है, मगर उससे जो प्रॉफिट लॉस या जो बिजनेस की इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी वो आपकी अलग होगी और दूसरी कंपनी अगर दूसरा मेथड फॉलो कर रही है तो उनकी अलग होगी। तो इसीलिए यहाँ पे इन इंफॉर्मेशन से प्रॉफिट लॉस आपका बहुत अलग निकलता है, वो एक्यूरेट नहीं होता है, एग्जैक्ट नहीं होता है। नेक्स्ट, इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन। आप इनके ऊपर भी कह सकते हैं कि जो भी आपकी accounting इन्फॉर्मेशन वो इनकम्प्लीट इसलिए कि आप दूसरा मेथड फॉलो कर रहे हैं। प्लस देखिए जो भी accounts होता है उसमें क्वालिटेटिव इंफॉर्मेशन हम लोग रिकॉर्ड नहीं करते हैं। बहुत सारी इंफॉर्मेशन होती है जो हम लोग लैक कर देते हैं, हमें लगता है ये बिजनेस के लिए उतनी यूजफुल नहीं है। या क्वालिटेटिव इंफॉर्मेशन, जैसे बिजनेस की क्या हो रही है, गुडविल डाउन हो रही है, रेपुटेशन डाउन हो रही है, बिजनेस में झगड़े हो रहे हैं, स्ट्राइक हो रही है, तो उससे भी आपके बिजनेस की मार्केट में भी इमेज डाउन होती है और आपके बिजनेस की सेल्स पे या प्रॉफिट लॉस पे भी इफेक्ट होता है। मगर हम लोग ये जो रीजंस हैं ये accounts पे रिकॉर्ड नहीं करते हैं। हमें क्या चाहिए, आपका कितना सामान बिका, मॉनेटरी टर्म्स में क्या इफेक्ट हो रहा है, हम लोग सिर्फ ये रिकॉर्ड करते हैं। मगर उसके जो रीजंस हैं, स्ट्राइक हो गया, रेपुटेशन डाउन हो गया, कोरोना एक रीजन हो गया, या और जो प्रॉब्लम्स हैं वो accounts में उसकी क्या होती है, उतनी वैल्यू नहीं होती है। क्योंकि accounts को सिर्फ क्या चाहिए, क्वांटिटेटिव या मनी के फॉर्म में आपके पास क्या इंफॉर्मेशन है। तो इसलिए यहाँ पे जो इंफॉर्मेशन है वो ज़्यादातर आपकी क्या होती है, इनकम्प्लीट होती है या एक्यूरेट नहीं होती है। ओमेशन ऑफ क्वालिटेटिव इंफॉर्मेशन, वही बात हो गई कि यहाँ पे accounts में आप सिर्फ क्वांटिटेटिव पे, मॉनेटरी टर्म्स में, क्वांटिटी के फॉर्म में जो इन्फॉर्मेशन है सिर्फ उसको आप अहमियत देते हैं, उसी को रिकॉर्ड करेंगे और उसके बेसिस पे ही डिसीजंस होते हैं। जो क्वालिटेटिव इंफॉर्मेशन है जैसे स्ट्राइक, गुडविल डाउन होना, रीजंस क्या है, जो भी एम्प्लॉयज़ हैं उनकी नॉलेज कितनी है, एक्सपीरियंस कितना है, ये सब उतना ज़्यादा फोकस नहीं होता है। अफेक्टेड बाय विंडो ड्रेसिंग, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको प्लीज़ इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए। ये शॉर्ट में बहुत बार पूछा जाता है। देखिए विंडो ड्रेसिंग का मीन्स क्या होता है, मैनिपुलेशन ऑफ accounts. जैसे आप मान लीजिए, छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, आप किसी मॉल में गए, बहुत सारी शॉप्स होती हैं, आपको कुछ जूते खरीदने हैं या कपड़े खरीदने हैं, आप देखेंगे बाहर एक पुतला टाइप का होता है और उसमें सबसे बेस्ट जो कपड़े होंगे या जूते होंगे उसको क्या करते हैं, उसको पहना देते हैं। तो आप देखेंगे कि यार ये बहुत अच्छा लग रहा है, तो उससे अट्रैक्ट होके ही आप शॉप के अंदर जाते हैं। ब्रांड है तो अलग केस है कि आपको हाँ यही ब्रांड का सामान लेना है, वरना आप क्या करें, ऐसी किसी शॉप में अगर एंटर कर रहे हैं तो आप देखेंगे बाहर जो उनकी विंडो होती है, शीशा होता है, उसमें बहुत अच्छे अच्छे क्या होते हैं कपड़े आपके डिज़ाइन होंगे जो बेस्ट उनकी शॉप में होंगे, तो आपको एक बार में अट्रैक्ट कर लेंगे यार ये क्या कलर है, क्या जूते हैं, तभी आप उस शॉप में क्या करते हैं, एंटर करते हैं और अंदर जाके देख रहे हैं यार ये बहुत महँगा है, या यहाँ अंदर जाके तो सामान हमें मिल ही नहीं रहा है, हमें सिर्फ बाहर से आपको अच्छा अच्छा दिख गया मगर अंदर जाके जो आपको सामान चाहिए था वो आप सेटिस्फाई नहीं हो रहे। उसी तरीके से क्या होता है, बिजनेसमैन भी अपने प्रॉफिट के हिसाब से क्या करता है, accounts की इंफॉर्मेशन को घुमाता फिराता है। अगर उसे क्या करना है, टैक्स कम देना है, तो वो अपने प्रॉफिट को कम दिखा देगा, क्योंकि accounts तो वो खुद ही मेंटेन करवाएगा। जो भी अकाउंटेंट उससे कहेगा भैया प्रॉफिट कम दिखा दो, या कुछ और आपको लोन वोन लेना है तो प्रॉफिट ज़्यादा दिखा दो। तो वो अपने हिसाब से accounting इंफॉर्मेशन को या वैल्यूज़ को क्या करेगा, तोड़ मरोड़ के चेंज करता रहेगा। तो बहुत सारे बिजनेसमैन ऐसे ही करते हैं। तो वो आपका होता है अफेक्टेड बाय विंडो ड्रेसिंग, कि आप अपनी वैल्यूज़ को मैनिपुलेट कर रहे हैं, तो उससे कभी-कभी आपको प्रॉफिट होता है, और अगर आप पकड़े गए तो वहाँ पे आप पे पेनल्टी लग जाती है, फाइन्स लग जाती है, और आपकी गुडविल भी क्या होती है, डाउन होती है। Next, based on historical cost. Historical cost देखिए क्या होता है कि मैंने इस पेन को आज से दो साल पहले ख़रीदा था पंद्रह रुपये का, और आज के टाइम पे जो इसकी वैल्यू है वो बीस रुपये। तो ये पंद्रह रुपये आपका होता है कॉस्ट प्राइस या हिस्टोरिकल कॉस्ट। जब आप सामान को ख़रीदते हैं आप उसी वैल्यू को लेके उस पर डेप्रीसिएशन या प्रॉफिट लॉस को कैलकुलेट कर रहे हैं, या आज के टाइम पे मार्केट में उसकी वैल्यू को आप उसको लेके कर रहे हैं। तो बहुत सारी कंपनीज या बिजनेसमैन क्या करते हैं, हिस्टोरिकल कॉस्ट को लेके अपनी वैल्यूज़ को कैलकुलेट करते हैं या प्रॉफिट लॉस को फाइंड आउट करते हैं, जो सही नहीं है। क्योंकि आप अपनी कंपनी को, अपने बिजनेस को अगर दूसरे से कंपेयर करेंगे तो आज के टाइम पे आप दोनों कहाँ स्टैंड कर रहे हैं वो आपको एग्जैक्ट वैल्यू बताएगा कि ये पेन था पंद्रह रुपये का, आज के टाइम पे तो बीस रुपये है, तो आप तो पाँच रुपये पीछे चल रहे हैं ना। तो आपका जो भी प्रॉफिट है, लॉस है, डेप्रीसिएशन है, जो भी वैल्यूज़ आपने कैलकुलेट की हैं वो गलत आएंगी। अगर आप दूसरे से कंपेयर कर रहे हैं कम आएगी। तो यहाँ पे हिस्टोरिकल कॉस्ट भी एक बहुत बड़ा लिमिटेशन है। तो बहुत सारी कंपनीज हिस्टोरिकल कॉस्ट या जब आपने सामान खरीदा है उसके बेसिस पे accounting इंफॉर्मेशन रिकॉर्ड करते हैं, और बहुत सारी कंपनीज आज के टाइम पे उसकी वैल्यू क्या है उसको चेंज करके तब प्रॉफिट लॉस फाइंड आउट करते हैं। अनसूटेबल फॉर फोरकास्टिंग। देखिए फोरकास्टिंग होता है कि आपके पास प्रेजेंट में जो भी इंफॉर्मेशन है उसके बेसिस पे फ्यूचर के जो भी आपके टारगेट्स हैं, स्टैंडर्ड्स हैं या क्या करना है आपको फ्यूचर में, वो आप डिसाइड करेंगे। मगर जो भी accounting इन्फॉर्मेशन है वो है तो आपके पहले की, तो फ्यूचर के लिए आप क्या करेंगे, प्रेजेंट में डिसाइड कर लेंगे, मगर उसकी कोई अश्योरिटी नहीं होती है। क्योंकि फ्यूचर में क्या होगा, जैसे अचानक कोरोना आ गया, आपने अपने बिजनेस सोचा था ये ये मैं करूँगा, अचानक कोरोना आ गया, आपको ये तो नहीं पता ना कल क्या होने वाला है। तो इसलिए फ्यूचर आप क्या कर रहे हैं, प्रिडिक्ट नहीं कर सकते पहले से क्या होगा। तो जो भी आपके स्टैंडर्ड्स हैं, टारगेट्स हैं, वो आप अपनी प्रीवियस accounting इन्फॉर्मेशन के बेस पे ले तो लेंगे, मगर उनकी कोई गारंटी या श्योरिटी नहीं होती है, क्योंकि फ्यूचर आपका अलग होगा। आप डिसीजंस आज लेंगे, कल क्या करना है, मगर करना तो एक्चुअली में उस टाइम पे होगा ना। तो इसीलिए आपका अनसूटेबल फॉर फोरकास्टिंग, तो जो accounting इन्फॉर्मेशन है वो आपके लिए उतना सूटेबल या उतना बेनिफिशियल नहीं होती है फोरकास्ट करने में। आप फोरकास्ट कर तो लेंगे, मगर मेन चीज याद रखिएगा उसकी कोई गारंटी नहीं होती है कि आपने फ्यूचर में ये प्राइस फिक्स कर ली, ये कॉस्ट फिक्स कर ली, इतना सामान आप बनाएंगे, इतनी क्वांटिटी होगी और इतनी इतनी आपकी सेल हो जाएगी। आपने अपने हिसाब से ये सब डिसीजन ले लिया, मगर एक्चुअली ऐसा होगा या नहीं होगा, हो सकता है उस टाइम पे कोई प्राइसेस बढ़ जाए तो आपके प्रोडक्ट की कॉस्ट भी बढ़ जाएगी। तो इसलिए accounting इन्फॉर्मेशन के बेस पे आप जो भी डिसीजन लेंगे वो उतना हेल्पफुल आपके लिए नहीं होता बहुत टाइम पे। तो ये याद रखिएगा, कुछ आपकी limitations होती हैं, कुछ demerits भी होते हैं accounts के, जो हर टाइम पे हम लोग ने बात की है कि उसके merits ही होते हैं, उसका ये बेनिफिट होता है बिजनेस में, बेनिफिट ज़्यादा होता है, मगर ये कुछ उसकी limitations होती हैं कि जो accounting इन्फॉर्मेशन है वो इन वजहों से भी क्या करती है, लैक करती है। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। इनको प्लीज़ कॉपीज में नोट डाउन करिए, मेरी प्रीवियस वीडियोस देखिए प्लेलिस्ट में जाके, और नेक्स्ट वीडियो से बिल्कुल नया चैप्टर मैं स्टार्ट करने वाला हूँ जिसका नाम है अकाउंट टर्म्स।